तो यो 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 भाई लोग, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस और यहाँ पर मजे करेंगे। स्वागत है आप सभी लोगों का ARISH KHAN की नई और ब्रांड न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के ग्राफिक्स की क्वालिटी सबसे पहले कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आपको कैसी आ रही है। अब आप वीडियो को हमारी जो अगर आप laptop या फिर टीवी पर देख रहे हैं तो आप 4K में भी देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, 4K में भी आप हमारी वीडियो को देख सकते हैं। एंड आज तुम्हारे भाई के पास आई है रिव्यू करने के लिए प्रीमियम ड्यूलेक्स मोटरस्पोर्ट की तरफ से BMW M4 है शायद ये। I don't know exactly what is name, BMW M4 ही है, यस BMW M4 है दोस्तों ये। और ये सेकंड हैंड है, ये किसी ने लेकर मॉडिफाइड करा रखी थी। अभी हम इसको टेस्ट करने वाले कि गाड़ी कैसी है और सेकंड हैंड कार वैल्यू के हिसाब से क्या हमें इस गाड़ी को परचेज़ करना चाहिए नहीं, आज उस चीज़ का हम अंदाज़ा लगाएंगे। तो चलिए गाड़ी के अंदर बैठते हैं, इंटीरियर देख लो भाई कैसा है। तो चलो मैं आपको इसका इंजन वगैरह सब कुछ जो सब कुछ गाड़ी का होने वाला है ना वो सब कुछ गाइज मैं आपको यहाँ पर जो चेकआउट करवा देता हूँ। तो विच ओके, तो अगर अंदर से देखा जाए तो अंदर से काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीन अंदर से गाड़ी पड़ी है। रेड कलर का इंटीरियर है, वही स्पोर्ट्स एडिशन है दोस्तों, स्पोर्ट्स। ये बूट देख लो, पीछे बहुत ही बच्चे बैठ सकते हैं और ये विंडो भी नहीं खुलती पीछे की, बस बच्चे बैठ सकते हैं, बड़ा तो कोई बैठ ही नहीं सकता, समझ गए। और ये है भाई इसका एम पावर वाला इंजन। चैसी इसकी बहुत ही ज़्यादा बड़ी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा बड़ी है। रेडिएटर की जगह यहाँ पर है, BMW का फिनिश, BMW का लोगो आपको यहाँ पर मिल जाता है। फ़िलहाल प्राइस की अगर बात की जाए तो इस गाड़ी के मांगे जा रहे हैं 1.2 मिलियन सेकंड हैंड के। खैर इस हिसाब से अच्छा भी है। बिल्कुल गाड़ी नीट एंड क्लीन पड़ी है। इंजन लाइन से अगर आप देखो बिल्कुल नीट एंड क्लीन पड़ी है, बिल्कुल ही। गाड़ी के अंदर ज़रा सा भी कुछ भी काम कराने का दोस्तों यहाँ पर नहीं पड़ा है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन पड़ी है बिल्कुल। तो यहाँ पर कुछ भी कराने की दोस्तों ज़रूरत है नहीं बेसिकली। और इंटीरियर वाइज तो बहुत ही ज़्यादा गाड़ी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, समझ गए। तो चलो अब हम गाड़ी के अंदर बैठते हैं और ये जो अपना सब कुछ होने वाला है हम इसको बंद करते हैं। इसी के साथ कार्बन फाइबर फिनिश है रूफ के ऊपर, इसकी बैकलाइट, ठीक है। यह है इंडिकेटर्स, काफ़ी अच्छे इंडिकेटर्स। ओके, तो मिरर्स के अंदर भी इंडिकेटर्स की फिनिश है क्या? नहीं, मिरर्स में नहीं है। आउटसाइड मिरर्स, ORVMs अपने आप ही एडजस्टेबल होते हैं, ठीक है। ये इंटीरियर है दोस्तों, 8000 RPM तक गाड़ी जाती है, काफ़ी अच्छी है। ये ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल गाड़ी के अंदर दे रखा है। एक टच इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिल जाता है जो कि आप सभी लोग वहां पर देख पा रहे होंगे। 12 इंची का है और लेदर सीट्स हैं और JBL का म्यूजिक सिस्टम गाड़ी में लगा हुआ है। स्टीयरिंग पर सारे के सारे कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। एडजस्टेबल इलेक्ट्रिक मिरर्स। तो चलिए हम गाड़ी को जो है नॉर्मल मोड पे अभी बाहर निकाल दिए, चलाते हैं नॉर्मल मोड पे ही। काफ़ी अच्छी लग रही है। ये डे टाइम रनिंग लाइट है, which I will show you the day time running light. ये अब जलेंगी 3 2 1, ये जल गई BMW की जो होती हैं, ठीक है। ये headlights, low beam high beam ऐसे है, नीचे का और ऊपर का चांद जैसा बना हुआ है इसका, लो बीम और हाई बीम का, समझ गए। तो काफ़ी सुंदर गाड़ी है। तो चलो इसको चलाते हैं। सबसे पहले तो हम गाइस जो है इस कार की I mean, अरे आराम से चलो, अरे आराम से, बिल्कुल बीच में घुसेड़ोगे चच्चा, बिल्कुल ही बीच में घुसेड़ोगे, बिल्कुल ही कतई वो हो रहे हो तुम भी। चलो चलो, तो हमने इधर का इंडिकेटर देते हुए दोस्तों हमने गाड़ी को इधर मोड़ी, काफ़ी अच्छी लग रही है। आप गाइज हम इसकी टॉप स्पीड चेक करेंगे, टॉप कहाँ तक जा सकती है, कहाँ तक रीच करती है दोस्तों टॉप। बेसिकली नॉर्मल मोड पर है ये, कोई स्पोर्ट्स मोड नहीं पर नहीं है। स्पोर्ट्स मोड भी फिलहाल अगर बताया जाए तो गाड़ी का I mean lock ही कह लो। हाँ 220 इसके मीटर में लिखी हुई है, 6th gear लग चुका है, 160 उस पर चल रही है। मीडियम ट्रैफिक को देखते हुए भी गाड़ी के I mean इतने अपने आप को खुद पुश नहीं करती है, भले ही हम भी इसको पुश करेंगे ना, खुद अपने आप को पुश नहीं करेगी। ये फीचर मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। 180 चली गई, 220 के वो है इसमें, 180 जा चुकी है गाड़ी, 174। काफ़ी सही है दोस्तों, अगर एक तरीके से देखा जाए काफ़ी सही है यार, समझ रहे हो। I mean इतनी एक गाड़ी के हिसाब से 170 की स्पीड ना इस कार के हिसाब से एक मोर देन इनफ है, अगर भाई मेरे हिसाब से देखा जाए तो, समझ रहे हो। और इंटीरियर की बात की जाए तो काफ़ी सही चल रही है गाड़ी, समझ रहे हो, भयंकर भाग रही है। 181, 82, 83, 220 की टॉप स्पीड है इस कार की और 185 तक ये जो है दोस्तों भाग चुकी है। नॉर्मली है, अपने आप को ज़्यादा पुश भी नहीं कर रही भाई, नॉर्मली हम भी इसको भगा रहे हैं, हम ज़्यादा गाड़ी को दुख भी नहीं दे रहे हैं, समझ रहे हो। ज़्यादा दुख देते हैं ना तो भाई फिर परेशान करती है कार।
फिर उसका इंजन परेशान करता है। और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है इस गाड़ी का, कोई मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ नहीं आ रही है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ है, तब दोस्तों ये हाल है। हाँ अगर होती मैनुअल ट्रांसमिशन तब तुम इसको कुछ कहते भी। एग्जॉस्ट काफ़ी अच्छे लगे हुए गाड़ी के अंदर। 1.2 मिलियन की बुरी नहीं है, 1 मिलियन की ठीक है बिल्कुल, समझ रहे हो, 1 मिलियन की बिल्कुल ठीक है। आइए हम इस कार से थोड़ी सी कुछ ऑफ रोडिंग्स कर कर देखते हैं और देखते हैं कि अगर बारिश वगैरह हो रही है तो गाड़ी I mean ये किस टाइप की यहाँ पर जो है परफॉर्मेंस दोस्तों जो है प्रोवाइड करती है, इसके टायर कितने ज़्यादा यहाँ पर जो है ग्रिपदार जो है होते हैं। तो वेदर चेंज होने का हम थोड़ा सा गाइज यहाँ पर इंतज़ार करेंगे। जैसे ही वेदर चेंज होता है, बारिश वगैरह होती है, यहाँ पर थंडर स्टॉर्म आती है, उसके बाद हम देखते हैं गाड़ी बारिश के अंदर भी दोस्तों कैसा परफॉर्मेंस देती है, क्योंकि आजकल आपको पता है हर जगह बारिश हो रही है, तो इस गाड़ी की भी हमें एक बार बारिश में परफॉर्मेंस तो टेस्ट करनी पड़ेगी दोस्तों एक बार। So let's see the guys thunderstorm के अंदर हम इस गाड़ी की जो है आप देखते हैं क्या इस गाड़ी की क्षमता कितनी है। अब थोड़ी सी यहाँ पर बारिश जैसा मौसम गाइज हो गया है और बेसिकली बहुत ही खतरनाक थंडरस्टॉर्म होती हुई। Oh my god, low beam high beam के साथ गाड़ी चलती हुई। ओ भाई साहब देख रहे हो भाई बिजलियां कैसे कड़क रही हैं। और गाड़ी इंटीरियर वाइज भी बहुत ही ज़्यादा गजब की लग रही है। अगर एज अ नॉर्मल वे में देखी जाए भाई साहब देख रहे हो दोस्तों भयंकर। ओ ओ ओ ट्रेन में गई थी अभी गाड़ी। यहाँ पर हल्का सा कीचड़ लगते हुए हमारी गाड़ी की ओर। खैर थोड़ा सा टायर थोड़े थोड़े से कीचड़ में हो जाते हैं, कोई बात नहीं, इतना तो दोस्तों झेलना पड़ता ही है, इतना तो खैर हम झेल भी लेंगे। बारिश के मौसम में भाई गाड़ी बहुत ही ज़्यादा गजब की लग रही है, बहुत ज़्यादा। बारिश के मौसम में और कार चलाने का भाई मज़ा ही कुछ और है, सच बता रहा हूँ भाई। ओ my God, यहाँ पर भाई बहुत ही ज़्यादा कड़ाकेदार बिजली झमालती हुई और 160 100 अच्छी ग्रिप बनाकर ये गाड़ी भाग रही है। और ये आए हम ऑफ रोडिंग वाले रोड पर, और ये जो भगा रखी है हमने एकदम, इसके सस्पेंशंस काफ़ी स्टिफ हैं, अंदर कुछ भी पता नहीं चलता हुआ। ओ ओ ओ ओ अरे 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 अरे, गाड़ी जो है पानी में गिरने लायक नहीं थी दोस्तों। हमें जो है ड्रोन की मदद से इस कार को यहाँ से जो है निकालना पड़ेगा। खैर इतना वो हमने नहीं सोचा कि गाड़ी को जो है इतना वो करना पड़ेगा, समझ रहे हो दोस्तों। पर खैर कोई बात नहीं, पानी के अंदर गिर गई, खैर कोई बात नहीं दोस्तों। कार तो हमारी अभी भी चल रही है।
खैर हम इसको दिन में ही चलाएंगे। काफ़ी ज़्यादा सही है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा सही है। बारिश के मौसम में भी कार ने बहुत ही अच्छा अपना यहाँ पर लुक जो है दोस्तों प्रोवाइड किया है और बहुत ही अच्छी चली है भाई। इसने तो मेरा दिल तो जीत ही लिया है दोस्तों, लिटरली बता रहा हूँ। ओके तो चलिए हम इसको थोड़ा सा ऑफ रोडिंग पर इधर चलाया जाए। भाई साहब क्या भाग रही है गाड़ी, क्या भाग रही है दोस्तों। गाड़ी की भाग ही ना बहुत ही ज़्यादा अलग है। कार की जो स्पीड ही है ना बहुत ज़्यादा अलग है, बहुत ही खतरनाक भाग रही है दोस्तों गाड़ी। क्या बात है, क्या बात है एकदम। अगर 1.2 मिलियन इस कार के मांग रहे हैं ना तो 1 मिलियन में ये डील बुरी नहीं है। 1 मिलियन में बहुत अच्छी डील है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा अच्छी डील है दोस्तों 1 मिलियन में। 1 मिलियन में तो भाई इसको आप किसी को भी बेचोगे ना वही इस गाड़ी को जो है बंदा खरीद लेगा, क्योंकि गाड़ी दिखने में इतनी ज़्यादा प्यारी है, चलने में इतनी ज़्यादा प्यारी है। आप सब यहाँ पर देखो। तो गाइज मुझे तो इस गाड़ी का ये प्राइस ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। हाल फिलहाल आपका क्या कहना है कि इस प्राइस रेंज में क्या ये गाड़ी दोस्तों बिक सकती है या फिर नहीं बिक सकती है, ठीक है। आपका इस बारे में क्या कहना है आप प्लीज़ एक बार कमेंट करके अपनी राय मेरे को ज़रूर से बताइएगा। जो लोग बोलते हैं कि भाई BMW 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 आपके लिए लेकर आए और आज के आपको हमारे गेम के ग्राफिक्स कैसे लगे हैं प्लीज़ एक बार ये भी कमेंट करके ज़रूर से बताएगा। रियलिस्टिक लाइफ एकदम लगी है नहीं लगी, एक बार प्लीज़ गाइस कमेंट करके अपने भाई को ज़रूर से बताना है, ठीक है दोस्तों। तो यार दोस्तों मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट और ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।